नमस्कार दोस्तों, REET सुपरफास्ट रिवीजन 15 मिनट डेली में आपका स्वागत है। इसमें हम सामाजिक विज्ञान की शिक्षण विधियाँ हैं, उसकी जो लास्ट वाली यूनिट है उसका ये चौथा वीडियो है, क्लास चार, और इसमें हम सूचना और संचार प्रौद्योगिकी प्रमुख प्रमुख जो बिंदु है वो देखेंगे। और दोस्तों काफ़ी रिसर्च के बाद करीब दो से तीन पुस्तकें और तीन से चार ऑनलाइन वीडियो के बाद ये वीडियो तैयार किया गया है, तो उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। शुरू करते हैं। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी यानी I C T I C T information communication technology. दोस्तों इसका तो ज़माना ही है वर्तमान में, तो इसमें computer, internet, phone, media, audio, video, ये सभी चीज़ें जो है सूचना से संबंधित सारी चीज़ें इसमें आ जाती है। आईसीटी शब्द का पहला प्रयोग जो है पहली बार डेनिस स्टीवेंसन के द्वारा किया गया था उन्नीस सौ सत्तानवे में, आईसीटी शब्द का प्रयोग। ओके, इसके बाद हम देखते हैं रेडियो द्वारा शिक्षा हेतु रेडियो को शिक्षा में इस्तेमाल 1920 में और टीवी का शिक्षा के क्षेत्र में इस्तेमाल 1950 ईस्वी से प्रारंभ हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि जो शैक्षिक कार्यक्रम आते हैं वो आने शुरू हो गए। कंप्यूटर और इंटरनेट ने आईसीटी में क्रांति ला दी है। Yes Guru एप को डाउनलोड करें और REET की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें। सूचना विभिन्न तथ्यों एवं आंकड़ों का व्यवस्थित संगठन, यानी सूचना क्या है दोस्तों? सूचना का मतलब है कि कई प्रकार के जो तथ्य हैं, आंकड़े हैं, उनको संगठित किया। संप्रेषण का क्या मतलब होता है? किसी चीज़ को भेजना, तो सूचनाओं का आदान प्रदान और विभिन्न माध्यमों से प्रेषण करना। संचार क्या है? संचार एक स्थान से दूसरे स्थान तक सूचनाओं का आगमन, आवागमन, आवागमन। संचार जैसे संचार के साधन होते हैं ना, परिवहन वाले, तो इसी तरह से सूचना संचार के साधन ये मोबाइल, इंटरनेट वगैरह हो गए। प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी, किसी कार्य को सरल और उन्नत बनाने हेतु तकनीक का इस्तेमाल करना प्रौद्योगिकी कहलाता है। कंप्यूटर, कंप्यूटर क्या है? साथ में हम वर्तमान में जो चीज़ें चल रही है ना दोस्तों, वो भी हम इसमें देखेंगे। शाला दर्पण, शाला दर्शन, इस्माइल वगैरह जो है वो घर से सीखे टू पॉइंट जीरो सब। कंप्यूटर, कंप्यूटर क्या है? कंप्यूटर जो है उसको हिंदी में कहते हैं संगणक। यह एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, मशीन है, जो डेटा यानी कि आंकड़े उनको प्राप्त करता है, फिर निर्देशों के अनुसार डेटा को प्रोसेस करता है और फिर डेटा संग्रहित करता है और हमें वांछित यानी इच्छा अनुसार आउटपुट देता है। इसके जनक जो है पिता है वो चार्ल्स बेबेज कहलाते हैं। अठारह सौ बाईस ईस्वी में इसका आविष्कार हुआ था। पहले ये केवल गणना मशीन यानी कैलकुलेटर था ये पहले। अब कंप्यूटर के प्रकार भी देख लेते हैं। कंप्यूटर की पीढ़ियों की बात करें तो पांचवीं पीढ़ी चल रही है वर्तमान में।
एनालॉग कंप्यूटरों के प्रकार अनुप्रयोग के आधार पर, तो एक तो है एनालॉग। एनालॉग क्या होता है? भौतिक राशियाँ जैसे ताप, दाब, गति, वायु आदि को मापने के लिए जो है वो होता है, तो वैज्ञानिकों के काम का है। डिजिटल, ये अपने काम का है, जो घरेलू कंप्यूटर आपके घर में है, आसपास है, जो हम देखते हैं बैंक में, स्कूल में, मनोरंजन के लिए, दुकानों में, मेडिकल स्टोर में, जो भी होते हैं व्यापार आदि में, तो सारे इस्तेमाल के लिए जो है ये होता है। ये किस सिस्टम पे काम करते हैं कंप्यूटर? बाइनरी सिस्टम, यानी जीरो एक जीरो एक, यानी सभी चीज़ों को ये जीरो एक जीरो एक में ढाल लेता है। हाइब्रिड, हाइब्रिड होता है चिकित्सा क्षेत्र में उपयोगी, जैसे वो सीटी स्कैन वगैरह और करते हैं ना, तो उसमें हाइब्रिड। तो तीन प्रकार होते हैं प्रयोग के आधार पे। अब उद्देश्य के आधार पे कि भी किस काम से लेना है कंप्यूटर को, तो एक तो है माइक्रो, माइक्रो है घरेलू वाला कंप्यूटर। मिनी, मिनी माइक्रो से भी ज़्यादा पावरफुल होता है, जो वैज्ञानिक वगैरह है उनके काम आता है। उसके बाद है मेन फ्रेम। मेन फ्रेम जो है ये ज़्यादा बड़ा होता है, कमरे जितने जितने बड़े होते हैं। ये क्या करते हैं, सर्वर को कंट्रोल करते हैं, जैसे इंटरनेट वगैरह के जो वहाँ हेड ऑफिस है और है वहाँ बड़े स्तर पे होते हैं। तो A I B M system Z ten एक मेन फ्रेम कंप्यूटर है, ये आप याद रख सकते हैं। आई बी एम जो इंटरनेशनल बिजनेस मशीन कंपनी है। सुपर कंप्यूटर, सुपर कंप्यूटर का नाम आपने सुना ही होगा, बहुत तेज़ होता है और बहुत ज़बरदस्त स्पीड होती है। मौसम, रक्षा, अनुसंधान, उपग्रह है, अंतरिक्ष हेतु इस्तेमाल किया जाता है। इसमें एक से अधिक सीपीयू लगे होते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। और भारत का पहला सुपर कंप्यूटर परम 8000 माना जाता है, उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में बना था। इंटरनेट, इंटरनेट किसे कहते हैं? अंतर्जाल, यानी कंप्यूटर जो है उनको आपस में जोड़ने के लिए इसका आविष्कार हुआ था अमेरिका में, यूएसए में, रक्षा अनुसंधान के द्वारा। खोज करता है Robert E Kahn, Robert E Kahn और विंट सर्फ, विंट सर्फ। ठीक है, वैसे इंटरनेट पे सर्फिंग बोलते हैं ना, तो ऐसे आप याद रख लेना। लेन मेन वेन, ये क्या है इंटरनेट के, इनकी फुल फॉर्म याद रखें। लेन का मतलब है लोकल एरिया नेटवर्क, मेन का मतलब मेट्रोपॉलिटन और वेन का मतलब वाइड एरिया। तो ये पहला अक्षर आप याद रखें, बाकी नेटवर्क है नाम लास्ट में। लोकल एरिया जो ये एक किलोमीटर के आसपास का इंटरनेट टाइप का होता है, इसको इथरनेट बोलते हैं। मेट्रोपॉलिटन है वो 100 किलोमीटर तक के एरिया को करता है। वेन जो है वो देश महाद्वीप उनको आपस में जोड़ता है, वेन. तो वर्तमान वाला इंटरनेट फिर इस हिसाब से वेन प्रकार का हो गया। ईमेल, ईमेल का पूरा नाम क्या है? इलेक्ट्रॉनिक मेल, यानी एक तरह से हम जैसे डाक से सूचना भेजते हैं वैसे ही हम मोबाइल कंप्यूटर से ईमेल करके अपनी सूचना डॉक्यूमेंट भेज सकते हैं। डब्ल्यू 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 का पूरा नाम है वर्ल्ड वाइड वेब। इसका संस्थापक जो है वो था टिम बर्नर्स। टिम बर्नर्स कार्यालय है वर्जीनिया अमेरिका में। सभी पूरे विश्व की चीज़ों को कंट्रोल ये डब्ल्यू डब्ल्यू करती है, यानी सभी वेबसाइटों को। प्रत्येक वेबसाइट के पहले एच टी टी पी नाम लिखा रहता है, एच टी टी पी पूरा नाम याद रखें आप इसका, क्योंकि टॉपिक का नाम ही सूचना और संचार प्रौद्योगिकी है।
तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल पूरा नाम इसका याद रखें। और यह एक डब्ल्यू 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 का माध्यम है, जैसे कोई भी वेबसाइट है, यानी जो सूचना है वो अमेरिका तक पहुंचानी है तो उसका माध्यम ये होता है, वहाँ कार्यालय तक पहुंचती है। तो H T T P S, ये जिसके आगे एस लगा हुआ होता है वो सुरक्षित मानी जाती है, एस नहीं लगा हुआ होता वो सुरक्षित नहीं मानी जाती है। डॉट इन लगा हुआ हो किसी वेबसाइट का कि उसका मतलब है इंडिया, डॉट जी ओ भी मतलब गवर्नमेंट की है। इस प्रकार से शैक्षिक तकनीकी के प्रकार लुम्सडेन ने तीन प्रकार बताए हैं, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, प्रणाली, प्रणाली उपगम। हार्डवेयर का मतलब हो गया मशीनरी चीज़ें हैं, जैसे प्रिंटर, प्रोजेक्टर, कंप्यूटर, इनका इस्तेमाल करना, बोर्ड, वर्गा वगैरह वगैरह। सॉफ्टवेयर में आ जाएगा, सॉफ्टवेयर का मतलब कंप्यूटर के अंदर जो सॉफ्टवेयर है वो नहीं, सॉफ्टवेयर का मतलब है जो बाकी चीज़ें जैसे चार्ट है, चित्र है, मॉडल है, कोई तस्वीर है, वो सब चीज़ें इसमें आ जाती है। प्रणाली उपागम का मतलब ये हुआ कि इन दोनों चीज़ों का शिक्षण में प्रभावशाली समन्वय करने को प्रणाली उपागम कहते हैं। कंप्यूटर की प्रोसेस इस हिसाब से चलती है, अदा यानी इनपुट, प्रक्रिया प्रोसेस, प्रदा यानी आउटपुट। यानी हमने कंप्यूटर में कुछ चीज़ डाली, कंप्यूटर ने प्रोसेस की और फिर हमें उसको आउटपुट दिया। सूचना संप्रेषण तकनीक के माध्यम, सूचना संप्रेषण तकनीक जो है इसके माध्यम क्या क्या है, तो इसके दो माध्यम है, यानी हम सूचना पहुंचाते हैं लोगों तक या बच्चों तक। तो एक तो परंपरागत माध्यम था जिसमें रेडियो, मान लीजिए दिल्ली में प्रोग्राम चल रहा है, रेडियो से घर बैठे सुन लिया। चार्ट है, पुस्तकें हैं, कठपुतली है, प्रोजेक्टर है, ये भी परंपरागत में आ गया क्योंकि जादू की लालटेन वगैरह काफ़ी पहले आ गए थे, किसी चीज़ को बड़ा करके दिखाना। आधुनिक में आ जाएगी सारी डिजिटल चीज़ें, इंटरनेट के बाद की चीज़ें, जैसे डिजिटल कैमरा, ये जो बोर्ड आप देखते हैं, डिजिटल बोर्ड, कंप्यूटर, लेन, इंटरनेट हो गया इत्यादि जो चीज़ें हैं वो आधुनिक में आ गई है। तो आगे चलते हैं दोस्तों, अभी हम पहुँचे हैं आधी दूर। वर्चुअल क्लासरूम, वर्चुअल का मतलब क्या होता है? आभासी। वर्चुअल का अर्थ होता है आभासी। आभासी का मतलब जैसे अभी आप ये क्लास ले रहे हैं तो आपको ये वर्चुअल क्लास है। एक तो होता है हम क्लासरूम में बैठे हैं लाइव, जैसे प्रत्यक्ष, और ये एक तरह से वर्चुअल ऑनलाइन डिजिटल क्लास, इसको वर्चुअल क्लास बोलते हैं। आईसीटी के लाभ क्या है शिक्षा के क्षेत्र में? तो बड़े समूह का शिक्षण, जैसे मान लो आप पाँच हज़ार दस हज़ार लोग अगर देखिए विद्यार्थियों ने, अब ये बड़े समूह का दस दस लाख पाँच पाँच लाख भी देखते हैं, ये अगर पॉसिबल नहीं है प्रत्यक्ष रूप से इतने लोगों को बिठाना, सुलभ है और सस्ता है। आज आप देखते हैं कि जो कोर्सेज पहले पंद्रह बीस बीस पच्चीस पच्चीस हज़ार लगते थे, वो आजकल आपको पाँच पाँच हज़ार दो दो हज़ार दो सौ पाँच सौ मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसमें क्या है, एक बार का खर्चा लगता है, फिर नहीं लगता, और बड़े समूह तक पहुंच जाती है चीज़ें, इसलिए अधिगम में वृद्धि होती है। क्यों? क्योंकि जैसे एक तो बोर्ड पे टीचर पढ़ा रहा है तो वो सारी चीज़ें ला नहीं सकता, इंटरनेट में फ़ोटो दिखा दी, वीडियो दिखा दिया, तो इस तरह से जो है वो अधिगम में वृद्धि ज़्यादा होती है, क्योंकि दृश्य श्रव्य सामग्री ज़्यादा दिखती है। दूर के क्षेत्रों में शिक्षण <coughs> संभव है, गांव वगैरह तक।
ढाणी में बैठा व्यक्ति भी आज दिल्ली के टॉप शिक्षक से, कलकत्ता के टॉप शिक्षक से, कहीं से भी, अमेरिका के टॉप शिक्षक से भी पढ़ सकता है। कोविड से सुरक्षा कैसे? क्योंकि अभी भीड़ भड़ाका नहीं होता इसमें। पारदर्शिता में वृद्धि, क्यों? क्योंकि हर काम ऑनलाइन है तो पारदर्शिता भी होती है ऑनलाइन में। कितने स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, कितने ने देखा, तो वो सब चीज़ें इसमें आ जाती है। ई लर्निंग, ई लर्निंग का मतलब क्या होता है? ई का मतलब है इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक का मतलब हो गया बिजली से, बिजली का तात्पर्य तकनीक से पढ़ना, जैसे मोबाइल, कंप्यूटर वगैरह से। तो ई नाम आ जाए मतलब इलेक्ट्रॉनिक, यानी तकनीक से पढ़ना। जैसे ई बुक है, PDF है, वीडियो है, तो ये सब ई लर्निंग है। अभी आप ये पढ़ रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, ये सब ई लर्निंग है। विकीपीडिया, विकीपीडिया क्या है? विकीपीडिया फ्री ऑनलाइन इंसाइक्लोपीडिया है, एक वेबसाइट है जिसमें आप किसी भी प्रकार का ज्ञान देखते हैं। कोई भी व्यक्ति का नाम लिखते हैं, विकीपीडिया में उसकी जानकारी आ जाती है। ब्लॉग क्या है? ब्लॉग बोलते हैं एक तरह से वेबसाइट ही होती है जिसमें कई लोग अपना ब्लॉग लिखते हैं, यानी अपने विचार लिखते हैं। जैसे समाचार में संपादकीय लिखते हैं, वैसे ही इंटरनेट पर लोग अपने विचार लिखते हैं, लोग उनको पढ़ते हैं। पॉडकास्ट क्या है? पॉडकास्ट बोलते हैं डिजिटल ऑडियो वीडियो सामग्री को। जैसे यूट्यूब है तो यूट्यूब क्या है? एक तरह से पॉडकास्ट का माध्यम है, यानी यूट्यूब के आप कर आप पर गाने, वीडियो सब मिल जाते हैं, तो ये पॉडकास्ट ही है। सोशल मीडिया, सोशल मीडिया आप नाम सुनते ही हैं, ट्विटर, फेसबुक, व्हाट्सअप और क्या क्या है, इंस्टाग्राम है, ठीक है, ये टेलीग्राम है। मेरा भी टेलीग्राम चैनल है, सब्सक्राइब उसको कर लेना, ज्वाइन डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, इसकी PDF आपको वहाँ मिल जाएगी, ठीक है। तो सोशल मीडिया हो गया। स्मार्ट क्लासरूम किसे कहते हैं? तकनीकी संसाधनों का उपयोग करके, जैसे क्लासरूम तो होता ही है, उसमें जैसे आप ये सोचेंगे कि क्लासरूम है तो उसमें बोर्ड है, चौक है और चार्ट होगा, मगर स्मार्ट क्लासरूम में जैसे कैमरा होगा, इंटरनेट की सुविधा होगी, टीवी या मान लो डिजिटल बोर्ड होगा, उसमें इंटरनेट से हर चीज़ आपको दिखाई जा सकेगी। मान लीजिए अंतरिक्ष का नाम लेते हो, अंतरिक्ष का वीडियो दिखा दिया वगैरह वगैरह, तो स्मार्ट क्लासरूम हो जाएगी। आजकल यूट्यूब के लिए भी लोग पढ़ाते हैं तो उनको स्मार्ट स्टूडियो बनाना पड़ता है। अब आती है प्रमुख शब्दावली। प्रमुख शब्दावली की बात करें तो कंप्यूटर चूँकि आईसीटी का हिस्सा है तो कंप्यूटर में ये मेमोरी की चीज़ें हैं, तो इनको भी आप याद रख लेवें। सबसे पहला होता है आठ बिट। आठ बिट का मतलब जैसे आठ अक्षर आपने कंप्यूटर में लिखे, जैसे C O M P U T E R, कितने हो गए? तीन तीन छः दो आठ, ये इतना लिखा तो कंप्यूटर में कितनी जगह भरी गई? आठ बिट। आठ बिट से बनता है एक बाइट, ठीक है, एक हज़ार चौबीस बाइट। अब आगे एक हज़ार चौबीस का चलेगा डाटा, एक हज़ार चौबीस बाइट बराबर एक किलो बाइट, एक हज़ार चौबीस किलो बाइट बराबर एक मेगाबाइट, एम बी मेगाबाइट, एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट बराबर एक गीगाबाइट, एक जी बी डाटा। अब आप कहते हैं ना इंटरनेट पे आपको रोज़ डेढ़ जी बी मिलता है, दो, दो जी बी मिलता है, तो जी बी का मतलब गीगाबाइट, ठीक है। मेमोरी भर गई, कितने जी बी मेमोरी भर गई, इतने जी बी मेमोरी आ रही है, तो आप समझ गए होंगे कि कितने पूरा पुस्तकालय, पूरे विश्व की किताबें अगर छाप दे कंप्यूटर में तो भी किताबों से कंप्यूटर नहीं भरेगा। हाँ, ये मीडिया वगैरह है ना, जैसे फ़ोटो वोटो वीडियो, ये ज़्यादा जगह घेरते हैं। एक हज़ार चौबीस जी बी बराबर एक टी बी यानी टेराबाइट, और एक हज़ार चौबीस टी बी बराबर एक पी बी यानी एक पेटाबाइट। तो इस प्रकार से ये इसके मेमोरी के प्रकार है। ऑपरेटिंग सिस्टम किसे कहते हैं? ऑपरेटिंग का मतलब जैसे कंप्यूटर को चलाने के सिस्टम, तो इसका भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है।
माइक्रोसॉफ्ट विंडो, विंडो सबसे फेमस ऑपरेटिंग सिस्टम है। एप्पल वाले मोबाइल में एप्पल मैक ओएस आता है और लाइनक्स भी है और डीओएस भी है, डोस डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। आजकल ये सब पुराने हो गए, तो विंडो चल रहा है और एप्पल वाला चल रहा है। मोबाइल में एंड्रॉयड चलता है, एंड्रॉयड आजकल टीवीओ में भी आ गया। एप्पल वाले फ़ोन में एप्पल आईओएस चलता है। तो ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम यानी चलाने के सिस्टम है। जैसे मान लो आप मोबाइल में चला रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, मैं जूम कर रहा हूँ, छोटा कर रहा हूँ, आगे किसका आते हैं, ये सब क्या है? ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम का हिस्सा है एंड्रॉयड का। प्रमुख सर्च इंजन, सर्च इंजन का मतलब आप ढूंढते हैं कुछ इंटरनेट पे, तो गूगल सबसे बड़ा सर्च इंजन है। उसके अलावा बिंग है, याहू है, बेदू है, ए ओ एल है, आस्क डॉट कॉम है, मोजिला फायरबॉक्स है, फायरफॉक्स है। तो आप इनके भी नाम याद रखें, क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ओ टी टी प्लेटफॉर्म, दोस्तों अभी लॉकडाउन में ओ टी टी खूब चल रहा है, सारे लोग फिल्में ओ टी टी पे देख रहे हैं। तो ओ टी टी इंटरनेट के ज़रिए मीडिया उपलब्ध कराना, यानी इंटरनेट के माध्यम से हम फिल्में, कोई सीरियल वगैरह देख सकते हैं। पूरा नाम इसका over the top, over the top. आजकल वेब सीरीज़ वगैरह आती है ना, इसी पे आती है सब उसको। गूगल मीट, गूगल मीट और गूगल जूम, अभी लॉकडाउन में लोगों ने इससे बहुत क्लासें ली है। तो ये क्या होता है, ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस मीटिंग के लिए होता है, इसमें कई लोग जुड़ सकते हैं और क्लास भी इसमें बन बन सकती है। जैसे मान लो सौ स्टूडेंट जुड़ गए, डेढ़ सौ जुड़ गए, सबकी फ़ोटो आ गई छोटी छोटी, टीचर पढ़ा रहा है और देख रहा है सब लाइव बैठे हैं क्या, फ़ोटो हटा दो, म्यूट कर दो वगैरह वगैरह। तो गूगल मीट और जूम, ये दोनों ही ऐप जो है इसके लिए उपयोगी है। आगे हम बात करें ये शाला दर्पण। शाला दर्पण जो है ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखें, सरकारी हो चाहे प्राइवेट हो, सभी स्कूलें हैं जितने भी, उन सब के लिए ये अनिवार्य है और इनमें सारे डाटा विद्यार्थियों के इसमें संबंधित है, शिक्षकों के पूरे डाटा इसमें संकलित है। तो बहुत ही काम की चीज़ है। शिक्षा संबंधित संपूर्ण कार्यक्रम रिकॉर्ड की एक वेबसाइट है। आओ घर में सीखें 2.0, पिछले लॉकडाउन में आओ घर में सीखें वन था, इस बार दूसरा है, यानी दो नंबर चल रहा है सत्रह दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए। इसमें क्या होता है कि विद्यार्थियों को घर पे, या तो शिक्षक घर पे जाएगा, उनका होमवर्क वगैरह लेके आएगा और मोबाइल पे व्हाट्सएप ग्रुप बनाएगा और उसमें जो चीज़ें हैं वो भेजेगा। क्या भेजेगा, खुद भी तैयार करके भेज सकता है और गवर्नमेंट खुद आगे से जो कुछ शिक्षकों की टीम है उनसे तैयार करवाती है, वो उनके लिंक भी भेज सकता है। स्माइल 3.0, पहले स्माइल वन, फिर टू और अभी थ्री चल रहा है। यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों। व्हाट्सएप ग्रुप बनाना विद्यार्थियों का, उनसे जुड़ना और डिजिटल स्टडी करवाना। अब जिन विद्यार्थियों के पास मोबाइल नहीं है तो उन तक शिक्षक सामग्री घर तक पहुंचाएगा और घर से होमवर्क लेके आएगा। शिक्षा वाणी, वाणी नाम आ गया, वाणी का मतलब है कि ऑडियो यानी आवाज़। तो इसमें ये रेडियो के ऊपर आने वाला कार्यक्रम है जिसको शिक्षा वाणी बोलते हैं। इसमें कक्षा एक व दो के बच्चों के लिए मीना की कहानी एक प्रोग्राम आता है, मीना की कहानी, उसमें कहानी के माध्यम से शिक्षा करवाई जाती है। प्रत्येक शनिवार को हवा महल कार्यक्रम आता है, हवा महल।
प्रत्येक शनिवार को। तो इसमें क्या होता है, प्रत्येक शनिवार हवा महल कार्यक्रम आता है और बच्चों को कहानी सुनाई जाती है। शिक्षा दर्शन, शिक्षा दर्शन यानी दर्शन नाम आ गया तो डीडी राजस्थान जो है, दूरदर्शन राजस्थान जो चैनल है सरकार का, उस पर शैक्षिक सामग्री प्रसारित होती है। ये साढ़े बारह से सवा चार बजे तक चलती है। तो इसमें अलग अलग कक्षा नौ से बारह, एक से आठ, उन सब के लिए। तो ये भी ऑनलाइन एजुकेशन आईसीटी का हिस्सा है। ई कक्षा, ई कक्षा का मतलब इलेक्ट्रॉनिक कक्षा, यानी वही बात है, मोबाइल से पढ़ना, वीडियो से पढ़ना। तो एक से बारह तो वीडियो सामग्री को ई कक्षा। मिशन ज्ञान ऐप राजस्थान सरकार की राजस्थान सरकार शिक्षा विभाग के द्वारा संचालित है। मोबाइल पर उक्त ई कक्षा हेतु सारे जो क्लासेज है वो आप देख सकते हैं। दीक्षा ऐप है, ये भारत सरकार के द्वारा संचालित है, पूरे भारत अखिल भारतीय स्तर पे है। शिक्षा और प्रशिक्षण, शिक्षकों का प्रशिक्षण भी इस पे होता है। क्यू आर कोड से लिंक दिया रहता है, आपने देखा होगा NCERT की किताबें, उस पर प्रत्येक पेज पे या पाठ के लास्ट में क्यू आर कोड होता है और पाठ की पूरी जानकारी वीडियो के माध्यम से अगर देखनी है तो उस क्यू आर कोड को स्कैन कर लो। अब ये जो उदाहरण है वो लेके आए थे रणजीत डिसाले, <clears throat> ये गुजरात के या महाराष्ट्र, गुजरात के होने चाहिए, आप कमेंट करके बताना। क्यू आर कोड के उदाहरण इन्होंने दी। इन्होंने कहा कि हर पाठ के लास्ट में या बीच में जहाँ कठिन है वहाँ पे क्यू आर कोड होना चाहिए ताकि विद्यार्थी वहाँ से स्कैन करके उसको पाठ को पढ़ सके। तो पुस्तक के पाठों के पृष्ठ के ऊपर जो डिजिटल शिक्षा देने हेतु इन्होंने ये प्रयोग किया और फिर ये काफ़ी प्रसिद्ध रहा और इस वजह से इनको विश्व पुरस्कार शिक्षक का मिला है डिजिटल शिक्षा का, और सात करोड़ रुपए इनको इनाम के रूप में मिला है। आगे हम बात करते हैं क्यू आर। क्यू आर का मतलब हो गया क्यू आर कोड होते हैं ना, यानी quick response code. Telnet, tel का मतलब होता है दूर, जैसे टेलीविज़न है ना, टेलीफोन, तो टेल यानी इंटरनेट के माध्यम से दूसरे के कंप्यूटर को लॉगिन कर लेना। जैसे मान लो कि एक व्यक्ति दिल्ली बैठा है, अमेरिका बैठा है और आपके घर वाले कंप्यूटर को वह लॉगिन करना चाहता है कि इसमें क्या प्रॉब्लम है देखें, तो वह वहाँ से भी इसको देख सकता है, आपके मोबाइल को एनी डेस्क के माध्यम से ऑपरेट कर सकता है, गूगल मीट के माध्यम से आपके मोबाइल का कंप्यूटर को देख सकता है। तो इस प्रकार से ये जानकारी थी दोस्तों। काफ़ी सुपरफास्ट स्पीड में आपको रिवीजन करवाया है और इसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो अलग वीडियो में लेके आएंगे। तो मिलते हैं कल सुबह छः बजे इसके क्लास पाँच में। धन्यवाद।